नमस्कार मित्रो मैं मम्ता बाजपेई भुपाल से मेरी हरी बरी चत पर आपका स्वागत है लीजिए मैं फिर हाजिर हूँ नए वीडियो और नए जानकारी के साथ आप देख रहे हैं इंडियन टर्स गार्डनिंग आर्ड और आच्छे लिए स्ट्रोवेरी के बारे में बात लेती हूँ और उसमें थोड़ी बहुत स्ट्रोवेरी निकलती भी है आप ज्यादा लगाना चाहें तो लगा सकते हैं बहुत आसान है योगाना तो इनको कब लगाना चाहिए कैसी मिटी चाहिए कितनी सनलाइट चाहिए क्या केयर होती है मैं क्या क्या करती हूँ वो मैं आ को September last week से October में लगाना शुरू कर देते हैं और फिर ये हमें फल देती रहती है लंबे समय तक चलती है अभी देखिए मार्च चल रहा है और ये अभी भी फल रही है अगर इसको ठंडा महौल मिलता रहा तो ये लगबग पौदा तो पूरे ही साल बना रहता है और फल भी देत है लेकिन जो सर्दियों में बहुत अच्छी फ्रूटिंग होती है मिटी की बात करें इसकी तो इसको मिटी भुरभुरी मिटी चाहिए वैल ड्रेंड और अच्छी खाद भी चाहिए तो उसमें पत्ति की खाद मिला सकते हैं गोबर की वर्मी कंपोस्ट आपके पास जो भी हो और यदि आपकी मिटी काली चिकनी है तो आप उसमें जरूर रेत मिला है अगर खाद अच्छा होगा तो फ्रूट के साइज भी अच्छे बड़े होंगे देखिए कितना बड़ा फ्रूट लगा है यह हाला कि मेरे हाई यह होता है कि चिडियां कबूतर आके खा जाते है स्ट्रोबेरी बचती नहीं है बहुत कम खाने को मिलती है और आप इसमें पड़े देख रहे हैं यह मल्चिंग है तो जब भी स्ट्रोबेरी का फल अगर मिटी से टच होता है तो वो खराब हो जाता है वैसे तो नेचुरली इसका फल जो है ना गमले के बाहर लटक के फलता है देखिए इसमें लंबी सी डंडी होती है और उसको हम अगर थोड़ा सा सहारा देके लटका दें तो वो बाहर लटक जाता है और अगर आपकी ट्रे में या पॉट में है तो आप उसमें ऐसी मल्चिंग ज़रूर करें सर्दियों में तो इसे फुल सनलाइट चाहिए लेक लेज गर्मी में भी ये पौधों के जुंड के बीच में फसी रह जाएंगी और ये आराम से पूरी साल चल जाएंगी जब इसको दुबारा लगाना हो तो जिस तरह से शेवंती में रनर्स निकलते हैं न साइट से पौधे निकलते हैं इसमें नीचे से रनर्स निकलते हैं लंबी टहने निकलती है उसमें एक छोटा सा पौधा बन जाता है और उसी को काट के या उसमें रूट सी एरियल रूट होती है उनमें हम मौस ग्रास या थोड़ी खाद मेला खाद की पोटली बना दे तो भी नया पौधा बन जाता है या हम उसकी कटिंग लेके लगा दे और ये काम भी हम ठंड में ही करते हैं बरसात के जाते जाते भी कर सकते हैं मतलब एक से अनेक पौधे एक ही पौधे से बन जाता है आप एक साल एक स्ट्रॉबेरी खरीद के लाए हैं लाएंगे तो आपके साल दर साल वो चलेगी लेकिन इसकी जहां ये रूट होती है उसके आसपास ये मल्चिंग रही पत्तों की तो कई बार इसमें फंगस अटेक का भी खत्रा रहता है पौधा गल के सड़ जाता है इसमें और ज्यादा कोई बिमारी नहीं लगती फंगस का अटेक होता है पत्तों पर कई बार होता है तो आप कोई भी मिठी बनाए तब आप नीम की खली बगएरा डालें और और और्गनिक तरीके से तो फिर आप छाच बगएरा चुड़क सकते हैं लेसन का वो भी पेस्ट भी चटनी बनाके भी चान के चुड़क सकते हैं मैं वैसे जादा कुछ करती नहीं हूँ जितनी फ्रूटिंग मिल जाती है उतनी अच्छी है मल्चिंग कर देती हूँ और टाइम से पानी देती रहती हूँ और हाँ मैं इसमें लिक्विड मैनियोर जरूर देती हूँ लिक्विड मैनियोर क्या है पौधे की health अच्छी रहती है अब बात कर लेते हैं pot size की तो ये छोटे से छोटे pot में भी लग जाती है 8-inch के pot में भी आप लगाएंगे तो लग जाएगी बलकि कई बार जो nursery में packet आता है उस packet में भी आप देखेंगे तो ये अच्छी fruiting देती है लेकिन अगर आप काफी चोड़ाई वाला pot दें जिसमें गहराई ज्यादा ना भी हो तो चलेगा तो आप अगर 6-8-inch उचाई वाले pot में लगा देंगे लेकिन इसकी चोड़ाई ज्यादा होना चाहिए तो ये अच्छी fruiting देगी इसको बहुत बड़ा pot नहीं चाहिए तो एक बार मैं फिर से रिपीट करती हूँ मिट्टी वैल्डरेंड चाहिए pot छोटा चल जाएगा 8-inch तक का सनलाइट सर्दियों में full चाहिए गर्मियों में semi-shade में हो जाएगी और runner से इसका development होता है और मुझे उम्मीद है कि आप भी उगा पाएंगे strawberry आप लगाईए बहुत आसान है strawberry उगाने में बिलकुल भी कोई दिक्कत नहीं है और वीडियो अच्छा लगा हो तो like भी कीजिए share भी कीजिए subscribe तो मुझे कर ही लीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार